सबसे पहले इस लिटरेचल तरश्टिवल के बारे में बताएए यह कैसे डिफरेंट है अधर लिटरेचल तरश्टिवल से की मैं समिता जानता हूं पिछले साघे चार साल से साड़ेचार या पांच साल से और मुझे याद है जब हम ने पहलі निट-फेस्ट किया था वो Wвë St. Zeviuòng College में हुआ था था। उसके बाद शायद एक हुआ था जिम खाना में मरीन रही नेॉ उसके बाद एक हुआ वहा पर नहीं नहीं वह मॉल में और अब यहाँ तो मैं हर सा ही यह पर आ रहा हूँ प्रफशनेट और दूसरी चीज़ कि यह सिर्फ राइटिंग और स्टोरी टेलिंग के पे आधारित नहीं है तर इस सो मच मौर कहीं पर मुजिशन आ रहे हैं अभी अनुप जालोटा जी से मुलाकात हुई तो अलग-अलग आट फॉर्म्स इसमें प्रिजेंट किये जा रहे हैं अगर हम देखने जाएं तो हम जो राइटर्स हैं हम अल्टिमेटली तो आर्टिस्ट्स ही हैं तो अब अर्ट इस शी हैं, तो अचली जो इंटर्वियो हुआ तो वो काफी दिल्चस्प था कि मेरी जो लाइफ जर्नी है वो काफी मतलब अलग सी है क्योंकि 12-15 साल तक जब मैं 30-35 का था मैं सिर्फ धंदा कर रहा था, मैं बिजनसमन था और सड़ली 12-15 साल पहले मैंने अपनी पहली किताब लिख ली और उसके बाद 12 किताबें निकाल चुका हूँना तो जिसे कहते हैं वो जो लाइफ जर्नी है उससे कई लोगों को इंस्पिरेशन मिलता है कि हम भी चेंज कर सकते हैं, ट्रांजिशन कर सकते हैं, कुछ नया कट सकते हैं तो उस पे ज्यादा आज फोकस था जैसे सर ने बताया कि वो चार साल से आ रहे हैं, कितना प्राउड फिल होता है जब अधर लिटरेशन फेस्टिवल से हमारा जो लिटरेशन फेस्टिवल है इतना लोग पसंद कर रहे हैं और आना आ रहे हैं आपत्ट आसावाँ तो इसी मैं ये काऊंगी कि लिटो पैस में हम जाय करते हैं और अश्विन ने हमेशा अपना ताइम और देट दिया हैं और अश्विन ने हमेशा अपना ताइम और देट दिया हैं और रहे हैं और रहे हैं और रहे हमेशा अपना ताइम और देट दिया हैं और रहे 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 है